I hope कि आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब भी किया है और मेरी वीडियो को लाइक भी कर रहे हैं और हाँ सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक करते हैं And मुझे सोशल मीडिया पे भी फॉलो कर रहे हैं पेस्पुक पे जुगनकाजिम ओफिशल पे फॉलो कर सकते हैं और ट्विटर और इंस्टरग्राम पे जे यू जी जी यू एन के एजड़ाइम लिखके फॉलो कर सकते हैं पिस्पुल्ह रख्मान रहीम अस्सलाम अलेकूम I hope everyone is well And आप लोग मुझे अपनी द्वाओं में जरूर शामिल कर रहे हैं आज मैं एक बहुत ही important चीज़ के बारे में बात करना चाहूंगी पिछले काफी अर्से से मैं देख रही हूं कि खवातीन और मर्द अपने मेटाबलिजम का बेडा करक कर रहे हैं और वेट लूस करने के बजाए उनका वेट फस रहा है या वो वेट गेन कर रहे हैं लेकिन इस पर बात करने से पहले मेरे यूट्यूब के चानल पर आपने जरूर सब्सक्राइब करना है नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक करना है इस वीडियो को अगर आपको पसांद आए तो लाइक भी करना है शेर भी करना है और कॉमेंट्स जरूर शेर करने है मैं इस चीज से बहुत घबराती हूँ कि मैं कोई ऐसी एडवाइस दे दूँ जो किसी के लिए नुकसान दे हो या नेगिटिव हो लेकिन आप लोग बार-बार पूछते हैं वेट लॉस के बारे में और मैं आपको गाइड करना भी चाहती हूँ लेकिन वेट लॉस की तरफ जाने से पहले यह अंडिस्टाइंड करना जुरूरी है कि हमारा वजन बैलन्स में या कम करने में या बढ़ाने में किस चीज का हाथ है उसमें हाथ है मेटाबलिसम का अब मेटाबलिसम क्या है यह एक केमिकल प्रोसेस है जिसके थ्रू हमारी बॉड़ी जो है वो फैट को और हमारी बॉड़ी की प्रोसेस को फंक्शन में लेके आती है और हम वेट को कम कर पाते हैं हमारे फैट को बन करती है अगर हमारा metabolism slow होगा तो हमारी body weight gain करेगी अगर हमारा metabolism मतलब इतना है कि जितना हम खाते हैं तो उसको burn कर लेता है तो weight वहीं पे stuck रहेगा और अगर हम आपने metabolism को बहुत ज़ादा fast कर लेंगे तो हम weight को lose करेंगे बड़ी simple सी बात है तेज metabolism weight loss, slow metabolism weight gain या फिर weight bust जाएगा यह understand करें कि सिर्फ exercise करने से वजन कम नहीं होता exercise से आपका metabolism ज़रूर तेज हो जाता है लेकिन एक proper regime होना जिसको आप follow करें उससे बहुत ज्यादा फर्क पड़ता है एक बात भूके रहने से और starve करने से आप अपने उपर कोई एहसान नहीं कर रहे है आप अपने metabolism को slow करते जाते हैं अगर आप starvation diet पे जाते हैं अपने आपको भूका रखते हैं सारा सारा देन या 8-8-10-10 गंटे तो होता यह है कि 2-4-5 दिन, 10 दिन, हफता यह तो आपका weight कम होगा लेकिन फिर आपका weight stuck हो जाएगा अकसर लोग मुझे आके कहते हैं चुकर मैं तो सिरफ दुपेर को खाना खाती हूँ यह मैं सिरफ रात का खाना काती हूँ सारा दिन मैं सिरफ green tea पीती हूँ लेकिन मेरा weight stuck है अगर आप अपने metabolism को जीरो पे ले आएंगे यह एक बहुत बड़ा myth है कि खाना छोड़ने से वजन कम होता है सही चीजें खाने से छोटी quantities में खाने से और regularly खाने से weight ज्यादा कम होता है अब जाहरी आप दिन में 4 दवा पराठे खाएंगे तो दवाने हारी खाएंगे और प्ररीम खाएंगे यह साथ में पाए भी खाएंगे तो मसला तो पढ़ेगा लेकिन अगर आप छोटी frequent meals लेंगे आपका metabolism भी active रहेगा और आपका lifestyle healthy होगा भूक लगी है तो खीरे खाने गाजर काट के खाने fruits and vegetables का इस्तेमाल करें strawberries, berries एक natural मीठा है जो आपको provide किया गया है nature की तरफ से और इससे weight gain नहीं होता आप strawberries खाएंगे अगर आपको blueberries मिलते हैं वो खाएं blackberries खाएंगे जो पाकिसान में हैं वो तो strawberries ही खा सकते हैं आपकी चीज़े मिलती भी नहीं और महंगी होती है लेकिन strawberries खाएं ये एक natural मीठा है इससे आपको weight gain में नहीं होगा उसके साथ साथ योगर्ट अब दही मुझे बहुत पसंद है Greek yogurt मगर वो दही नहीं जो आपको मिलती है मार्केट में वो बली दही जो आप घर में डालते हैं जो कुंडे की दही भी कहते हैं ये जो Greek yogurt है ये बहुत ही अच्छी है ये आपके digestive system को के अंदर probiotics डालती है और वो एक ऐसा bacteria है जो आपके metabolism को बहुत help करता है तो yogurt का ज्याद से जादा इस्तमाल करें अब ये नहीं कि सुबह से लेकर आप तक लसियां पिएं प्योर yogurt को खाएं अगर आपका दिलचार है उसके साथ कुछ कमबाइंग करने को तो उसके अंदर strawberries काट के डाल दें ये फल का combination है तो बहुत अच्छा होता है metabolism को तेज करने के लिए exercise का role बहुत एहम है कोशिश करें के active रहें human body create की गई थी हिलने जुलने के लिए हम क्या करते हैं के exercise के लिए सिरफ उठेंगे 40 minute, 45 minute और बाकी सारा वक्त हम बैठे रहेंगे please हर वक्त बैठे ना रहा करें सीडियां चलें, walk करें घर में वैसे ही बैठे बोर हो रहे हैं तो तहलना शुरू कर दें, don't sit all the time बहुत ज्यादा बैठने से और ना move करने की वज़ा से भी weight gain होता है और metabolism slow down होता है active रहें, अच्छा एक और चीज़ जो बहुत ही अच्छी है आपके metabolism के लिए, वो है good facts यानि के जेतून का तेल हो गया, coconut oil हो गया, सरसों का तेल हो गया ये चीज़ें भी आपके metabolism के लिए अच्छी हैं ये बहुत बड़ा मित है के तेल छोड़ दो तो weight बहुत कम हो जाएगा oil को भी diet से अगर altogether निकाल देंगे तो जिस दिन आपने जरा सा भी तेल खाया आपकी body gain करेंगी weight so अच्छे oils का इस्तमाल करें, देशी की बहुत अच्छा है, जो pure white वाला butter होता है वो बहुत अच्छा होता है so इन चीज़ों का मुनासिब मिकदार में इस्तमाल करें किसी भी चीज़ को diet से 100% ना निकालें, अगर 100% आप carbohydrate निकाल देंगे तो eventually वो चीज़ आपको disturb करेंगी 100% आप protein निकाल देंगे वो भी आपको bother करेंगी, पूरा का पूरा fat निकाल देंगे वो भी problem create करेंगी so हर चीज़ को यूज़ करें, कम मिक्तार में करें, healthy lifestyle की तरफ चाहें, diet ना करें अगर आप बहुत ज़्यादा dieting, dieting करेंगे तो आपकी जिंदगी पे इसके भी कुछ negative असरात होगे पानी, miracle drink है, आपको हर तरीके से help करती है और warm water जो है, वो आपके digestive system के लिए भी अनिजामे हजम के लिए बहुत अच्छा होता है warm water का इस्तमाल करें, ये भी आपको बहुत ज़्यादा help करेंगा और सारा दिन पानी पीते रहें लोग क्या करते हैं कि 8 गंटे पानी नहीं पिया फिर 4 गलास पानी एक साथ पी लिए, don't do that पानी सारा दिन पिये, पानी भी आपकी digestion को help करता है और नींद का पूरा होना आठ गंटे नींद को पूरा करें, बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपनी नींद को पूरा नहीं करतें आपका metabolism बरबाद हो जाता है नींद ना पूरा करने की वेचा से और रात को सोईं रात है time सोने का, दिन है active होने का, जब हम रात को active होते हैं और दिन को सोते हैं हमारा metabolism सारा उल्टा हो जाता है, so, उसको भी ठीक करना बहुत important है, so, try and get 8 hours of sleep, 8 to 10 glasses of water, remain as active as you can, जिर्फ 40-40 में exercise नहीं करना, उसके साथ-साथ भी active रहना है, हिलें, जुलें, उठें, अपने काम खुद करें, अपने कपड़े खुद तह करें, अम्मी को अवाज ना दे के, अम्मी कपड़े तह कर दे, एक बंदा घर में भागदौर कर रहा होता है, और बाकी सब rest कर रह है, और make sure के आप proper multivitamins और minerals ले रहे हैं, यानि के जो आप खापी रहे हैं, उसमें आपकी चीज़े पूरी हो रही हो, और अगर किसी भी छीज की कमी है, तो उसको भी balance में लेके आए, remember that, जैसे के calcium absorb होता है, vitamin D की help से, तो अगर आप calcium नहीं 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 तो calcium नहीं नहीं So, इन चीजों का balance भी रखना है, और कोशिश करें के every six months to one year, एक अपना head to toe check up करा लिजे, ताके आपकी सारी चीजें जो है, वो stable हो, कभी-कभी thyroid की problem की वज़ए से metabolism आपका बरबाद हो जाता है, और weight gain होता है, या बहुत ज्यादा weight loss हो रहा होता है, So, these are the tips to make sure के आपका metabolism सही तरीके से चले, and आपकी feedback, of course, बहुत important होती है, अगर आपको ये video पसंद आई है, तो like भी कीज़ेगा, share भी कीज़ेगा, और मेरे YouTube के channel को subscribe जरूर कीज़ेगा, और notification bell को भी click कीज़ेगा, खुदा आपिस. Amy Khalid, can you make a video on how to lose your back fat, please ma'am? अच्छा, Amy Khalid, back fat एक ऐसा problem है जो बहुत common है, और पाकिसान में तो खवातीन बहुत इसको face करती है, मैं खुद इसके साथ struggle करती हूँ, इसके लिए proper जो exercise हैं back के लिए हम भी discuss करेंगे, और याद रखिएगा, कुछ problem areas होते हैं, पेट and back वो areas होते हैं, जिससे बिलकुल end मे weight जाता है, उस पे जरूर हम बात भी करेंगे और वीडियो भी बनाएंगे, आपकी feedback मेरे ये बहुत important है, आपके comments भी मैं read करती हूँ, उस पे जवाब भी देने की कोशिश करती हूँ, आप comments भेशते रहें, ताके मैं आपके सवालों के जवाब दे दी रहूँ, अब मेरी book मा के मामले and mom matters, उर्दू और अंग्रेजी दोनों में दस्याब है, so आप इसे online purchase कर सकते हैं, और इसे पढ़ने के बाद मुझे feedback भी जरूर दीजिएगा. करना करस्दू झालजिए और इसे पढ़ आपके मामले का ऊपके सानिक मांदेब भेशते हूँ, आपके सकते हैं, योपके से बाद्ये एसे कहेंए हूँ.